हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज आप सभी के साथ मैं Beetroot की भाजी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। Beetroot तो हम सभी खाते हैं, उसकी रेसिपीज़ भी ट्राई करते हैं, सैलड भी खाते हैं, जूस भी पीते हैं, बट आज आप सभी के साथ भाजी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। रेसिपी अगर अच्छी लगेगी तो एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। तो ये मैंने लिया है आपको दो Beetroot, इसे हमें कट करना होगा सबसे पहले, और सबसे पहले इसके छिलके हमें हटा लेने हैं। तो इस तरह से कट कर लेना है। बहुत ही हेल्थ के लिए सही होता है ये Beetroot, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, हमारे लीवर को बहुत ही हेल्थी रखता है और आपको ब्लड का सर्कुलेशन बहुत इम्प्रूव करता है। तो फ्रेंड्स ये देखिए Beetroot को मैंने छिलके हटा लिए हैं और इस तरह से पतले पतले आपको कट कर लेने हैं। जैसे हम आपको आलू की भुंजिया या फिर आलू फ्राई बनाने के लिए कट करते हैं ना, बिल्कुल भी उसी तरह से हमें कट करना है पतले पतले पीसेस में। उसके बाद कढ़ाई में डालना है आपको मस्टर्ड ऑयल। ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें मैं डालूँगी आपको ज़ीरा और मस्टर्ड के सीड्स। इसे लो फ्लेम पे अच्छे से चटक जाने देना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दो मीडियम साइज़ के प्याज कट करके। प्याज को मैंने रफली ही चॉप किया है, ज़्यादा फाइन चॉप नहीं किया है। और प्याज को हमें थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेना होगा। और फिर एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, जब आप Beetroot को छिलके हटा लीजिएगा और उसके बाद ही हमें Beetroot को आपको धो लेना है पानी से अच्छे से, उसे कट करने के बाद नहीं वॉश करना है। और ये मैंने मिर्ची डाल दिए है, तो टेस्ट के अकॉर्डिंग आप मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसे अच्छे से थोड़ा सा लाइट ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना होगा। और फ्रेंड्स बहुत ही हेल्दी सी ये रेसिपी है। आप इस भाजी को पराठे के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं और बहुत ही गर्मा गर्म जब आप सर्व कीजिएगा तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस लगता है ये। और हेल्थ के लिए तो इसके बेनिफिट्स तो बहुत ही ज़्यादा है। तो फ्रेंड्स ये देखिए प्याज जो है ना थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब जो Beetroot मैंने कट किया था उसे डाल देना है। बहुत ही सिंपल सी और बहुत ही क्विक सी ये रेसिपी है, फटाफट से बन जाती है। और आप अगर जल्दीबाजी में हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसे हमें कुक करना होगा मीडियम टू लो फ्लेम पे। पूरा प्रोसेस आपको मीडियम टू लो फ्लेम पे ही करना है, क्योंकि आपको कुकिंग प्रोसेस थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि Beetroot जो है ना थोड़े हार्ड होते हैं ना, बट जो फ्रेश Beetroot होते हैं ना वो बहुत ही फटाफट से कुक हो जाते हैं। तो नमक मैंने ऐड कर दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसे अच्छे से मिक्स करना है। और मीडियम टू लो फ्लेम पे कुक होने के लिए मैं लिड से इसे कवर कर दूँगी दो से तीन मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स दो से तीन मिनट के बाद हमें चेक करना होगा कि Beetroot अच्छे से कुक हुए हैं या नहीं, और इसे अच्छे से कंटिन्यूस आपको स्टर करते रहना है इंटरवल पे दो से तीन मिनट के बाद। तो आप इसे चेक करते रहिए। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी हरा धनिया और एक टमाटर कट करके, क्योंकि इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा सा टैंगी वाला आता है, तो टमाटर डालना बहुत ही ज़रूरी है। और फ्रेंड्स पता है जो Beetroot है ना हमारे बॉडी में कैंसर जैसे सेल्स को है ना वो ख़त्म कर देता है, कैंसर नहीं होने देता है और ब्लड सर्कुलेशन भी आपको बहुत ही अच्छा रखता है। तो Beetroot के बहुत ज़्यादा ही फ़ायदे हैं। हमें हर दिन एक Beetroot किसी न किसी रूप में आपको खाना ही चाहिए, क्योंकि हेल्थ के लिए बहुत ही सही है। हमारे स्किन को ग्लोई बनाता है और बहुत ही आपको खून की कमी को दूर करता है। Beetroot के आप हलवा भी बना सकते हैं, लड्डू भी बना सकते हैं, तो बहुत सारी रेसिपीज़ हैं। तो ये मैं आपको स्प्रिंकल कर रही हूँ गरम मसाला और इसे अच्छे से मिक्स करना है। और फ्रेंड्स, एकदम परफेक्ट सी हमारी भाजी बनकर रेडी हो चुकी है। बहुत ही क्विक, बहुत ही सिंपल, बच्चे बहुत ही शौक से खाएंगे। और सबसे लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ फिर से हरा धनिया, क्योंकि सर्दियों का मौसम है, हरा धनिया तो बाज़ार में बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में मिलता है। तो हरा धनिया अच्छे क्वांटिटी में यूज़ कीजिए और फटाफट से गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिए। फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और गर्मा गर्म खाइएगा तो बहुत ही अमेजिंग लगता है। Bye bye, take care.